आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। हाँ जी, किताबों से GST क्यों नहीं पढ़ना चाहिए, तो मैं आपको बताता हूँ। जब आप GST को किताबों से पढ़ते हैं तो क्या-क्या ध्यान में रखना चाहिए, क्या-क्या गलती आपसे हो सकती है। हम बात कर रहे हैं एक ऐसी किताब की जो कि पूरी दुनिया में मशहूर है। कौन सी किताब की बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं आईसीआई की किताब की, आईसीआई का स्टडी मटेरियल। अगर हम आईसीआई की किताब की बात करें, सर ये कहाँ से मिलेगी? आप क्या कर सकते हो, आप आईसीआई की वेबसाइट पर जा सकते हो और यहाँ पर स्टूडेंट सेक्शन में जाकर बीओएस नॉलेज पोर्टल में जाकर यहाँ से इस किताब को डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन जो भी व्यक्ति इस किताब को यूज़ कर रहा है उसे कुछ सावधानी बरतनी है। अगर आप सीए के एग्ज़ाम दे रहे हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरतनी है, क्योंकि जब वो व्यक्ति स्टडी मटेरियल में जाता है और GST का स्टडी मटेरियल सर्च करता है, उसे जो किताब वहाँ पर मिलेगी उस किताब के अंदर लिखा होगा कि भाई ये जो स्टडी मटेरियल है ये सिर्फ और सिर्फ नवंबर 2022 के लिए है। लेकिन जब आप इस नवंबर 2022 के मटेरियल को डाउनलोड करेंगे तो इसमें बहुत सारी गलती मिलेगी और इस गलती के बाद आपको एक मटेरियल और डाउनलोड करना पड़ेगा जिसमें इन्होंने कहा है कि भाई इसके अंदर ना कुछ चेंजेज आ गए हैं, तो आप इन चेंजेज को भी पढ़ लेना। तो अगर कोई भी व्यक्ति किताबों से पढ़ रहा है तो उसे क्या-क्या गलतियां फेस करने को मिलती है, जरा एक बार इसे डिटेल से समझना। हम जाते हैं किताब के ऊपर कि भाई किताब है कौन सी, तो जब हम किताब के ऊपर जाते हैं तो किताब में पहले ही लिखा होता है एक लाइन। क्या लिखी है किताब में लाइन? अगर आप, मैं रिटर्न्स के चैप्टर की बात कर रहा हूँ, रिटर्न्स आप सब लोगों को पता है। मैं साथ में आपको ये भी बता रहा हूँ कि जो सीए स्टूडेंट है या जो प्रोफेशनल है वो अप टू मार्क क्यों नहीं है, ठीक है ना, उन्हें कई बार जॉब लेने में दिक्कत क्यों आ रही है। जब वो रिटर्न्स का चैप्टर पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर बताया गया कि आपको ये ये सारे सेक्शन पढ़ने हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि ये जो तीन सेक्शन है ये डिलीट हो गए हैं। सर ये तो डिलीट एक अक्टूबर से हुए, नहीं भाई, ये डिलीट जब हमारा बजट आया था, ठीक है ना, जो हमारा फाइनेंस एक्ट आया था, उन्होंने में बोल दिया गया था, उन्होंने बोल दिया था कि भाई ये सेक्शन डिलीट होंगे, हम डेट बता देंगे। तो मेरे हिसाब से ये सेक्शन पढ़ाए ही जाने नहीं चाहिए, क्योंकि ये सेक्शन तो डिलीट हो चुके हैं। अगर ये सेक्शन पढ़ाए जा रहे हैं या इससे क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो वो गलत है। दूसरी बात, यहां पर ये क्या लिखते हैं कि भाई जो भी लेट फीस है ठीक है ना, जो भी लेट फीस है वो समय समय पर गवर्नमेंट रिड्यूस करती रहती है नोटिफिकेशन से, या जो भी ड्यू डेट्स है वो गवर्नमेंट एक्सटेंड करती रहती है कहाँ से, नोटिफिकेशन से। तो इसलिए बच्चे से ना ड्यू डेट्स के बारे में पूछा ही नहीं जाएगा कि क्या ड्यू डेट्स है, एक्सटेंडेड ड्यू डेट उसे नहीं पढ़नी, या जो लेट फीस रिड्यूस हुई है वो भी उसे नहीं पढ़नी। ये बात इन्होंने यहाँ पर लिख दी। अब समझना मजे की बात क्या होती है, जब कोई भी स्टूडेंट इसे पढ़ेगा, जब कोई भी स्टूडेंट मटेरियल तो यही पढ़ रहा है, यहाँ पर उसने इस चीज़ को समझ लिया कि भाई मुझे ये एग्जाम में नहीं देना। अब मान लो वो एक GST रिटर्न के बारे में पढ़ता है जिसका नाम है जीएसटीआर वन, पढ़ता भी है, हो सकता है उसने सुना भी हो। क्यों सुना हो? क्योंकि प्रैक्टिकल में काम में आता है। तो जब वो जीएसटीआर वन के बारे में पढ़ता है तो वहां पर क्या लिखा हुआ है स्टडी मटेरियल में कि भाई ये वाली जो GST रिटर्न है आपको 10 तारीख तक फाइल करनी है। अब मजे की बात समझना है, 10 तारीख तक फाइल करनी है, लॉ में लिखा हुआ है, लेकिन लॉ में यह भी लिखा हुआ है कि कमिश्नर चाहे तो ड्यू डेट को एक्सटेंड कर सकता है। और कमिश्नर ने क्या करा है, नोटिफिकेशन निकालकर इस ड्यू डेट को 11 तारीख कर दिया है, और लगभग इस बात को 2 साल हो गए। तो अगर कोई व्यक्ति प्रैक्टिकल कर रहा है तो प्रैक्टिकल में उसके माइंड में क्या है कि उससे 11 तारीख है। तो अगर कोई सीए का स्टूडेंट अगर हमारे पास आता है इंटरव्यू देने, हम उससे पूछते हैं जीएसटीआर वन की ड्यू डेट क्या है, तो बताएगा सर 10 तारीख है। हम कहेंगे आंसर इज रॉन्ग, जबकि वो गलत नहीं है क्योंकि उसने तो किताब में पढ़ा ही 10 तारीख है। लेकिन अब वो जो ड्यू डेट है वो चेंज होकर क्या हो गई है, 11 तारीख और 13 तारीख हो गई है। तो भाई ये वाले चेंजेस भी तो स्टूडेंट को बताओ। पहली बात तो गवर्नमेंट की गलती है। गवर्नमेंट क्या करती है, पहले बजट निकालती है, ठीक है, फिर फाइनेंस एक्ट बनता है, फिर उसे एप्लीकेबल करती है बाद से। उसके बाद जो एजुकेशन सिस्टम है इंडिया का, वो कहता है नहीं नहीं पुराना वाला पढ़ना है, नया वाला तो अभी तुम पढ़ ही नहीं पाओगे। तो यहां पर होता क्या है, जो प्रैक्टिकल और थ्योरेटिकल है उसमें गैप आ जाता है। तो आपको अगर स्टडी मटेरियल पढ़ रहे हो या कोई किताब पढ़ रहे हो तो पहले आप ये चेक कर लो। अब यहां पर ये लिखा हुआ है कि भाई 11 से 15 तारीख के बीच में आप जीएसटीआर वन फाइल ही नहीं कर सकते। अरे आप फाइल करके तो देखो कि आप फाइल कर सकते हो या नहीं कर सकते, क्योंकि ये वाला जो प्रोसेस है ये तो बहुत ही पुराना प्रोसेस है जो कभी भी फॉलो हुआ नहीं। तो क्या स्टडी मटेरियल में चेंज होना चाहिए या नहीं, क्या प्रैक्टिकल नॉलेज होनी चाहिए या नहीं? और मजे की बात समझो, यहां पर इन्होंने लिखा कि भाई जो 11 तारीख अपडेट हुई है, 13 तारीख हुई है, वो नोटिफिकेशन से अपडेट हुई है, तो हम चाहेंगे कि स्टूडेंट अभी वो ना पढ़े। हमने कहा चलो कोई बात नहीं, लेकिन एक मजे की बात और सुनो, अभी क्या हुआ है आपको पता होगा, लेट फीस जो थी पिछले साल पहले सेक्शन में लिखी हुई थी कि भाई आपको पाँच पाँच हज़ार तक लगेगी, लेकिन इन्होंने क्या करा, नोटिफिकेशन निकाली और लेट फीस को कम कर दिया। तो वो भी तो नोटिफिकेशन से आई, लेकिन इन्होंने जो नवंबर 2022 के लिए स्टैचुरी अपडेट्स दिया कि भाई ये ये अपडेट्स आपको पढ़ने हैं, अगर हम उसे पढ़ के देखते हैं तो आप ज़रा ध्यान से समझिएगा, लेट फीस की चीज़ों को उन्होंने चैप्टर में डाल दिया कि भाई अब लेट फीस जो है ना आपको नए तरीके से पे करनी है, आप इसे पढ़कर जाना कि भाई जो लेट फीस जो चेंज हुई है कौन सी नोटिफिकेशन से। यहाँ पर इन्होंने नोटिफिकेशन नंबर भी बताया कि नोटिफिकेशन नंबर से 1 जून 2021 को ये नोटिफिकेशन आई और अब लेट फीस चेंज हो गई है, ये आपको पढ़ना है। अरे भाई जो GSTR 1 की डेट एक्सटेंड हुई वो भी तो नोटिफिकेशन से ही हुई थी, तो आप उसे अभी तक 10 तारीख क्यों पढ़ा रहे हो? उसे 11 तारीख और 13 तारीख क्यों नहीं पढ़ाते? क्यों उसे प्रैक्टिकल से मैच नहीं करते? क्यों इतना बैकडेटेड आप कर रहे हो? सर बच्चा इतनी नोटिफिकेशन नहीं पढ़ पाएगा। मैं कह रहा हूँ सारी नोटिफिकेशन मत पढ़ाओ। जैसे आपने लेट फीस की नोटिफिकेशन पढ़ाई है तो उसे GSTR 1 की भी नोटिफिकेशन तो पढ़ाओ। उसे बार बार कह रहे हो कि 11 से 15 के बीच में नहीं कर सकता, जब वो अपने ऑफिस में जाता है प्रैक्टिकल करने वहां पर वो फाइल हो जाती है, तो क्या हुआ उसकी थ्योरी नॉलेज का? तो आपको ये समझना चाहिए जो भी आप किताब पढ़ रहे हो उसमें क्या गलती है। तो अगर मुझे किताबों के अंदर कोई भी गलती मिलती है, मुझे पढ़ाई में समझ आता है कि ये गलती आ रही है भाई किताबों में, तो भाई मेरा दायित्व ये है कि जिसने वो किताब लिखी है मैं उसे उस गलती को एड्रेस करूं और उससे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूं कि भाई ये गलतियों को ठीक कर दो। इससे क्या है, बच्चे का भविष्य खराब हो रहा है और आपकी किताब कोई भी पढ़ सकता है पूरी दुनिया में। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना क्या मुझे गलतियां बतानी चाहिए। और अगर आप सीए के स्टूडेंट हो, क्या आप IPCC पढ़ रहे हो, पीसीसी पढ़ रहे हो, फाइनल पढ़ रहे हो, तो जब आप स्टडी मटेरियल यूज़ कर रहे हो तो इन बातों का ध्यान रखें। और मैं इंस्टीट्यूट से भी ये रिक्वेस्ट करूंगा हाथ जोड़ के कि भाई अगर कोई चीज़ ऐसी है जो प्रैक्टिकल में यूज़ ही नहीं है तो आप उससे क्वेश्चन ही ना पूछें, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि कॉपी चेक करने मेरे पास आ गई और बच्चे ने लिख दिया GSTR 1 की ड्यू डेट 10 तारीख। अरे मेरे को तो 10 तारीख पता है ही नहीं, क्योंकि प्रैक्टिकल में क्या है 11 तारीख 13 तारीख, मैं उस आंसर को क्या कर दूंगा गलत। तो भाई आप जितना कोशिश हो सके उसे प्रैक्टिकल से मैच करो। अब जैसे 42 43 ये सेक्शन है, आपको पता है कि ये डिलीट हो गए, ये आपको कब पता लग गया? आपको पता लग गया फरवरी 2022 में ही। तो अगर आप मई 22 का एग्जाम दे रहे हो, आप नवंबर 22 का एग्जाम दे रहे हो, तो आप इस चैप्टर से क्वेश्चन ना पूछें जिससे कि बच्चे को दिक्कत ना हो।
तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ आया होगा। तो भाई किसी भी किताब को पढ़ने से पहले, चाहे वो किसी बड़े इंस्टीट्यूट की हो, चाहे किसी छोटे इंस्टीट्यूट की हो, चाहे बड़े राइटर की हो, चाहे छोटे राइटर की हो, साथ में थोड़ा सा अपना दिमाग भी लगा लेना। ऐसा ना हो कि आप ऐसी किताबों को पढ़ते रहें जिसका कोई भी रेलिवेंस ना हो, जिसमें चीज़ें पूरी तरीके से अपडेटेड ना हो। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और अगर आप चाहते हैं इस तरह की वीडियो देखना या पीसीसी से रिलेटेड या सीए स्टूडेंट से रिलेटेड कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, मैं उनके लिए भी वीडियो लेकर आता रहूँगा जिससे कि वो गलत स्टडी ना करें, ठीक है ना, वो उन चीज़ों को करेक्ट कर ले। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.